नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Future Lifestyle Fashions Ltd के क्वार्टरली Results के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब देख लेते हैं Results को। आपके सामने जो रिजल्ट हैं वो है कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं करोड़ में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो मार्च 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो दिसंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो फर्स्ट नंबर पॉइंट को देखते हैं टोटल इनकम को। मार्च 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी 843.44 करोड़ की। दिसंबर 21 क्वार्टर में ये हुई 1270.30 करोड़ की और मार्च 22 क्वार्टर में ये 315.81 करोड़ की हो गई। तो टोटल इनकम की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में, मार्च 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में इनकम घटती हुई दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, दिसंबर 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में टोटल इनकम में कमी होते हुए नजर आ रही है। अब देख लेते हैं एक्सपेंसेस को। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। मार्च 21 क्वार्टर में नौ सौ चौरासी दशमलव जीरो पांच करोड़ के एक्सपेंसेस थे। दिसंबर 21 क्वार्टर में ये तेरह सौ उन्यासी दशमलव सात छह करोड़ के एक्सपेंसेस में कन्वर्ट हुए और मार्च 22 क्वार्टर में चौदह सौ अड़तीस दशमलव तीन पांच करोड़ के एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस की बात करें ईयर ऑन ईयर में, मार्च 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो यहां पर 46% की वृद्धि एक्सपेंसेस में ईयर ऑन ईयर में होते हुए नजर आ रही है। बात कर लेते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, दिसंबर 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस 4% बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम देख लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को। तो बात करेंगे fifth number point loss before tax की। मार्च 21 क्वार्टर में एक सौ अड़तालीस दशमलव नौ नौ करोड़ के लॉस बिफोर टैक्स थे। दिसंबर 21 क्वार्टर में ये एक सौ बारह दशमलव एक तीन करोड़ के लॉस में कन्वर्ट हुए और मार्च 22 क्वार्टर में सत्रह सौ नब्बे दशमलव छह एक करोड़ के लॉस बिफोर टैक्स हुए हैं। तो लॉस बिफोर टैक्स की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में, मार्च 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में लॉस जो है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बात कर लेते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, दिसंबर 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी लॉस बिफोर टैक्स में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अब बात करते हैं सेवंथ नंबर पॉइंट की, नेट लॉस आफ्टर टैक्स की। तो मार्च 21 क्वार्टर में एक सौ उनचास करोड़ के नेट लॉस थे। दिसंबर 21 क्वार्टर में एक सौ ग्यारह दशमलव छह सात करोड़ के नेट लॉस हुए और मार्च 22 क्वार्टर में अठारह सौ उन्यासी दशमलव नौ एक करोड़ के नेट लॉस हुए हैं। तो नेट लॉस की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में, मार्च 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में हमें कंपनी की जो नेट लॉस है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, मार्च, माफ कीजिएगा, दिसंबर 21 क्वार्टर से मार्च 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी कंपनी के जो नेट लॉस है उसमें वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। तो ओवरऑल अगर Results की बात करते हैं तो चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या ईयर ऑन ईयर हो, दोनों में ही हमें कंपनी का परफॉर्मेंस काफी ज्यादा खराब होता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी के जो लॉस हैं उसमें हमें year on year, quarter on quarter दोनों में ही लॉस में काफी ज्यादा वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। Results काफी खराब आए हैं। धन्यवाद।